घर में धन का आगमन रहेगा बरकरार, इन उपायों से प्रसन्न होंगी मां लक्ष्मी। जय श्री राम दोस्तों, aadhunik manee mantra चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, घर में Vastu tips के अनुसार अगर सब कुछ स्थापित है तो आपके घर में मां लक्ष्मी के आगमन को कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अगर वास्तु के हिसाब से कुछ गड़बड़ है तो धन की आवक में परेशानी हो सकती है। यहाँ हम आपको बता रहे हैं ऐसे ही टिप्स जो आपके धन की आगम को तो बढ़ाएंगे ही और आपके घर में खुशहाली भी लाएंगे। नंबर एक, वास्तु में जहां मंदिर के लिए पूर्व दिशा अच्छी बताई गई है, वहीं धूप दीपक पूजन सामग्री रखने के लिए दक्षिण पूर्व दिशा होनी चाहिए। इसीलिए मंदिर के पास इस दिशा में पूजन सामग्री रखें। नंबर दो, वास्तु के अनुसार अपने ड्राइंग रूम में पंछियों की तस्वीर लगाना शुभ होता है। अपने घर की बैठक में उड़ते हुए पंछियों की तस्वीर लगाने से आपको निश्चय ही लाभ होगा। नंबर तीन, सात घोड़ों की तस्वीर भी घर में शुभ रहती है। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है और लक्ष्मी जी का आगमन होता है। सात घोड़े वाली सूर्योदय के रथ की तस्वीर हमेशा पूर्व दिशा में ही लगाएं। नंबर चार, घर में सिंदूरी गणेश जी भी लगाने चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि सिंदूरी गणपति मंदिर में उत्तर पूर्व दिशा में लगाने से घर में बरकत आती है। नंबर पांच, घर में तुलसी का पौधा होता ही है, लेकिन अगर इसे सही दिशा में न रखा जाए तो विपरीत परिणाम भी झेलने पड़ सकते हैं। घर में तुलसी के एक के साथ कई पौधे लगा सकते हैं। अगर घर में उत्तर पूर्व में तुलसी के पांच पौधे लगाएंगे तो आपको लाभ होगा। तो दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत।